Welcome to command line crash course in Hindi Urdu. मैं इस वीडियो में आपको Command Line सिखाऊंगा। अगर आप डेवलपर हो तो आपने Command Line को कहीं ना कहीं इस्तेमाल ज़रूर किया होगा, चाहे आपने एन पी एम पैकेजेस को इंस्टॉल करने के लिए या आपने कोई भी पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखी है, चाहे आपने जावास्क्रिप्ट, रिएक्ट, एंगुलर कोई भी सीखी है या आपने पाइथन भी सीखी है, तो आपने Command Line का इस्तेमाल ज़रूर किया होगा, चाहे आप एन पी एम पैकेजेस उसके साथ इंस्टॉल करो या और कोई कमांड लिखो। तो मैं इस वीडियो में आपको Command Line सिखाऊंगा। मैं इसमें आपको Command Line की बेसिक्स और थोड़ा बहुत एडवांस टच दूंगा। उसके बाद हम देखेंगे वाई लर्न सी एम डी, कि आपने सी एम डी को क्यों सीखना है। तो अगर आप प्रोग्रामर बनना चाहते हो, अगर आप प्रोग्रामिंग सीखने में सीरियस हो कि आपने वाकई ही प्रोग्रामर बनना है, तो आपको सी एम डी को सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि जब भी आपने रिएक्ट को इंस्टॉल करना है, नोड जे एस को इस्तेमाल करना है या आपने पाइथन वगैरह कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इस्तेमाल करनी है, जब आपने बैकएंड में आना है ना, तो अक्सर आप तो फ्रंट एंड में भी, तो आपको सी एम डी को इस्तेमाल करना ही पड़ता है। इसके बगैर आप प्रोग्रामर नहीं बन सकते। तो आपको एक इंटरमीडिएट लेवल की सी एम डी आनी चाहिए। तो मैं इस वीडियो में वो आपको बता दूंगा जितनी मैं इस्तेमाल करता हूँ और उतनी मोर देन इनफ है आपके लिए। अगर आप इसमें मज़ीद एक्सपर्ट बनना चाहो तो वो आप बन सकते हो। और जो लोग सी एम डी में एक्सपर्ट हैं, जो लोग अरसों से सी एम डी को इस्तेमाल कर रहे हैं ना, उन्हें ये सबसे ज़्यादा ईजी और सिंपल मेथड लगता है। So what will you learn in this video? आप इस वीडियो में क्या सीखोगे? आप इस वीडियो में Command Line की बेसिक्स कमांड सीखोगे और थोड़ी बहुत एडवांस, जिनको करने के बाद आप इंटरमीडिएट लेवल तक सी एम डी में एक्सपर्ट हो जाओगे। रेगुलर बेसिस पे आपने इतनी ही सी एम डी इस्तेमाल करनी होती, इतनी ही आपको ज़रूरी होती है। जस्ट आप इतने ये जो मैंने आपको कमांड सिखानी ना, पंद्रह बीस कमांड सिखाऊंगा इस वीडियो में, वही आपके लिए मोर देन इनफ है। लेकिन आप मज़ीद सीखना चाहते हो उसके लिए मैं आपको रिसोर्सेज प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप कमांड देख के और उसको इस्तेमाल कर सकते हो। आप इस वीडियो के बाद सी एम डी के साथ इतना ज़्यादा फेमिलियर हो जाओगे कि आपको कोई भी कमांड लिखनी है आप आसानी के साथ लिख सकते हो, कोई भी आपको कमांड फाइंड करनी है वो भी आप आसानी के साथ कर सकोगे। So my name is Babar Ali, I will be your teacher in this video. अगर आप लोग चैनल पहली दफ़ा विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस तरह की और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। So let's start C M D. जी तो स्टूडेंट्स, Command Line में काम करने के लिए आप नॉर्मल सी एम डी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा आप ये गिट बैश प्लगइन को भी इंस्टॉल कर सकते हो। आपने गिट बैश प्लगइन को इंस्टॉल कर लेना है। इसको इंस्टॉल करने का आपको काफ़ी फ़ायदा हो जाता है। मिसाल के तौर पे आपने इस फोल्डर के अंदर नेविगेट करना है। अगर आप सी एम डी की मदद से करोगे तो आप पहले सी डी लिखोगे, सी डी के बाद आप डी ड्राइव में आओगे, उसके बाद इस फोल्डर को आप गेट करोगे। लेकिन अगर आप गिट बैश का इस्तेमाल करते हो तो जैसे आप इस फोल्डर के अंदर आते हो और आप राइट क्लिक करके और यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। एक आपके पास मिल जाता है गेट यू आई हियर और एक आपके पास आ जाता है गिट बैश हियर। तो आप गिट बैश हियर करके इसके अंदर आप सारी कमांड परफॉर्म करवा सकते हो। इसके अंदर आपने कोई फाइल क्रिएट करनी है सी एम डी की मदद से या कोई आपने फोल्डर क्रिएट करना है, तो आप सारी कमांड इसके अंदर जो भी आप सी एम डी की कमांड यहाँ पे देना चाहो आप यहाँ पे दे सकते हो। तो एक तो आपको इसका ये फ़ायदा हो जाता है। उसके अलावा आप इसको वी एस कोड में भी आसानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हो। तो अब आपने गिट बैश प्लगइन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप अगर आप विंडोज़ इस्तेमाल कर रहे हो तो डाउनलोड विंडोज़, अगर आप लाइनक्स या मैक इस्तेमाल कर रहे हो तो आपने वो वाला ऑपरेटिंग सिस्टम सेलेक्ट कर लेना है। मैं चूँकि विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे डाउनलोड फॉर विंडोज़ करूँगा। मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल किया हुआ है। इसकी इंस्टॉलेशन बहुत ही आसान है, जस्ट आपने डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है तो आपके पास ये डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड हो जाने के बाद आपने जस्ट इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आप किसी भी फोल्डर में आओ और यहाँ पे जैसे आप राइट क्लिक करोगे तो आपके पास ये दो ऑप्शन आ जाएंगे। अगर आपके पास ये दो ऑप्शन आ जाते हैं तो आपका जो सी एम डी है वो आपका गिट बैश प्लगइन अच्छे से इंस्टॉल हो गया है। उसके बाद आपने वी एस कोड में आना है। वी एस कोड में आने के बाद आप एक इसमें खाली फोल्डर ड्रैग करोगे। मैंने ऑलरेडी इसके अंदर एक खाली फोल्डर ओपन किया हुआ है। उसके बाद आपने यहाँ पे सी एम डी को ओपन कर लेना है। अब सी एम डी कौन सी है, इसका टर्मिनल। तो टर्मिनल को ओपन करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन हैं। एक तो आप यहाँ से भी टर्मिनल को ओपन कर सकते हो और एक आपके पास से आप कंट्रोल और बैक टिक को इकट्ठा प्रिंट करो, इकट्ठा प्रेस करोगे तब भी आपके पास टर्मिनल ओपन हो जाएगा। जब आप टर्मिनल को ओपन करोगे तो तब भी आपके पास ये वाला आ जाएगा। अगर आप गिट बैश को इंस्टॉल नहीं भी करते तो आप सारी कमांड इसके अंदर भी लिख सकते हो। यहाँ पे आपके पास पावर शेल आ रहा है, आप इससे स्विच भी कर सकते हो। यहाँ पे आप मूव टू न्यू टर्मिनल है और अगर आप ये आइकन पे क्लिक करते हो ना तो यहाँ पे आपके पास गिट बैश आ रहा है, Command Prompt आ रहा है, जावा स्क्रिप्ट डिबग टर्मिनल आ रहा है। ये आपके पास चार पाँच है, आप इनमें से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं चूँकि गिट बैश को इंस्टॉल किया तो मैं यहाँ पे गिट बैश को सिलेक्ट करूँगा। अच्छा, आप गिट बैश से काम करो, पावर शेल से करो या Command Line से करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। कमांड आपकी सेम ही होती हैं, बस गिट बैश ये ये है कि थोड़ा सा कलर वगैरह आ जाता है तो हमें थोड़ा सा अच्छा लगता है। अब जिस तरह से हमने गिट बैश को किया, इसके साथ कलर आ गया, इसका जो पीछे बैक वाला यू आर एल है वो आ गया और इसके साथ ये इसकी ना प्रॉपर एक जो यू आर एल है वो बन गया। अगर इसके अलावा आप इसको सिलेक्ट करते हो मतलब पावर शेल को, तो पावर शेल में आपके पास पीसी और पीसी के बाद ये सारी कमांड आ रही है। लेकिन गिट बैश में पीसी की जगह के पे आपके पास पीसी का नेम और डेस्कटॉप का नेम आ रहा है। तो ये चीज़, ये इस चीज़ का थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है, बाकी आपकी कमांड सेम ही होनी है। तो मैं अब इसको थोड़ा सा यहाँ पे कर लेता हूँ और इसको थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर कर लेते हैं। अब ये सारी कमांड मैं आपको इस सी एम डी के ऊपर भी समझा सकता था, लेकिन इस सी एम डी के ऊपर समझाने से आपको समझ नहीं आनी थी सही से। अब यहाँ से क्या होगा कि आपको सही से समझ आएगी, क्योंकि जो भी हम यहाँ पे सी एम डी की कमांड लिखेंगे, जो भी हम यहाँ पे कमांड को परफॉर्म करवाएंगे, हम यहाँ पे उसकी वर्किंग भी देख लेंगे।
तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपनी कमांड लिखते हैं, तो उसके लिए आपने लिखना है पी डब्ल्यू डी और उसको कर देना आपने इंटर। इससे क्या होगा कि आपका जो यू आर एल डायरेक्टरी है ना वो आ जाएगा। आप किस डायरेक्टरी में काम कर रहे हो उस डायरेक्टरी का आपके पास यू आर एल आ जाएगा। अभी ये हमारे पास आ गया, आ गया डी ड्राइव, उसके बाद learn main concept of code Y T, Y T मतलब यूट्यूब, उसके बाद फोल्डर का नाम है learn command line Y T. तो ये आपके पास आ गया। अब आपने क्या करना है कि ये जो आपके पास खाली डायरेक्टरी है ना, इसके अंदर आपने कुछ फाइल्स क्रिएट कर लेनी है। मैं इसमें कर देता हूँ index dot C S S और एक और इसमें क्रिएट कर देते हैं index dot H T M L. उसके बाद हम यहाँ पे इसमें एक और सेलेक्ट कर लेते हैं कि index dot T X T. ये हमने तीन फाइल्स के अंदर क्रिएट कर ली। यहाँ से इनको हमने क्लोज़ कर देना है क्योंकि इस इनके अंदर हमने कुछ नहीं लिखना, हमारा सारा काम ये सी एम डी की मदद मदद से। तो इसको ओपन कर लेते हैं यहाँ पे। आई होप आपको यहाँ पे अच्छे से चीज़ें नज़र आ रही होंगी। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ ये Command Prompt को, तो अगर थोड़ा सा आपको और जूम हो जाए यहाँ पे, और थोड़ा सा इस और यहाँ पे क्लोज़ कर देते हैं। इसका मकसद यही है कि आपको थोड़ी सी कमांड अच्छे से नज़र आ जाए। अब आपकी एक तो आगे पी डब्ल्यू डी जिसमें आप चेक your directory U R L करते हो, उसके बाद आपके पास एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है एल एस, एल और एस। इसको आप जैसे इंटर करोगे तो आपके पास जितनी भी फाइल्स हैं उनकी डिटेल आ जाएंगी। हमारे पास index dot C S S है, index dot H T M L है, index dot T X T है। उसके बाद आप क्या करते हो, अगर आपने इन फाइल्स की डिटेल चेक करनी है तो उसके लिए आप लिखोगे L S dash A L, dash A L, इसे आप हाइफन भी कहते हो, हाइफन ए एल कह लो या डैश ए एल कह लो। इंटर करो तो आपके पास ये कमांड जब परफॉर्म होगी तो आपके पास जितनी भी फाइल्स हैं उनकी सारी डिटेल्स यहाँ पे आ रही होगी। जिसमें आपके पास अगर ये नॉर्मल डायरेक्टरी के, अगर आपके पास डायरेक्टरी या फोल्डर है तो आपके पास डी लिखा होगा, अगर आपके पास नॉर्मल फाइल है तो जस्ट हाइफन लिखा होगा। उसके बाद बाबर अली और इसकी डेट आ रही है और यहाँ पे फाइल का नाम आ रहा है। तो इस तरह से आपके पास जो एल एस कमांड और ए एल को अगर आप प्रेस करोगे तो आपके पास फाइल्स की डिटेल्स और फोल्डर की डिटेल्स आ जाएंगी। उसके बाद अगर आपने फोल्डर का यू आर एल चेक करना है तो उसके लिए आप यहाँ पे लिखोगे एल एस डैश ए और इंटर करोगे तो आपके पास ये यू आर एल आ गया। फोल्डर डायरेक्टरी आ गई कि बैक फोल्डर, उसके बाद डबल बैक, उसके बाद हमारे पास index dot C S S मौजूद है, index dot H T M L मौजूद है और index dot T X T मौजूद है। अगर आप हमारी जो Command Line है वो सारे सारा पेज ही फुल हो गया है, अब इसको हमने क्लियर करना है, मतलब सारा हमारे पास खाली हो जाए तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्लियर, हमारे पास बिल्कुल एम्प्टी टर्मिनल आ गया। अब यहाँ से हम अपनी नई कमांड लिख सकते हैं। तो अब उसके बाद अगर हमने किसी भी फोल्डर में नेविगेट करना है, मिसाल के तौर पे यहाँ पे एक मैं फोल्डर क्रिएट करता हूँ, उसको मैं नाम दे देता हूँ यहाँ पे होम।
और यहाँ पे प्रेस कर देते हैं। ये फोल्डर हमने होम कर लिया। अब अगर मिसाल के तौर पे मुझे इस फोल्डर के अंदर जाना है तो उसके लिए मैं लिखूँगा कमांड सी डी और उसके बाद मैं लिखूँगा इस फोल्डर का नाम। तो मैं लिखूँगा सी डी होम और इंटर किया तो हम आ गए होम के अंदर। अब जो भी मैंने कमांड परफॉर्म करवानी है हम यहाँ होम के अंदर भी करवा सकते हैं। अगर इसके बाद मुझे इस के बैक जाना है, मिसाल के तौर पे अब इस फोल्डर के अंदर तो मैं आ गया हूँ सी डी को प्रेस करके, अगर मुझे बैक जाना तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिखूँगा double dot C D enter करूँगा तो मैं बैक आ जाऊँगा। तो आई थिंक ये वर्क नहीं कर रहा, तो मैं इसको एक दफ़ा अगेन चेक करता हूँ। सी डी बैश और सी डी और आगे इसको डबल कमांड देते हैं तो ये आ गया। और मैंने डाट्स लगा दिए थे स्टार्ट में, तो डाट्स हमने लगाने से आगे तो हम आ गए मेन फोल्डर के अंदर। तो इस तरह से आप इसको नेविगेट कर सकते हो। इसके अलावा आप इसके इसमें एक और भी हमारे पास है कि आप सी डी और ये हाइफन को भी प्रेस कर सकते हो। उससे क्या होगा कि आपके पास जिस फोल्डर के अंदर मौजूद हो ना, आप जिस फोल्डर के अंदर हो तो उसके साथ में आपको यूआरएल भी आ जाएगा। मिसाल के तौर पर D learn main concept of code, learn command line, उसके बाद होम होम पेज और यहाँ पे होम के होम कमांड के साथ भी वो फोल्डर ओपन हो गया। अब इसके अंदर हम यहाँ पे कमांड भी लिख सकते हैं। अब मैं इसको एक दफ़ा क्लियर करता हूँ, क्लियर किया। अब आपके पास ऑलमोस्ट जो सी डी के कमांड है वो हो गई। अब इसमें हम क्या करते हैं कि अगर हम यहाँ पे सिर्फ सी डी लिखें और फिर हम इंटर करें तो तब हमारे पास क्या होगा कि जितना भी इसका यू आर एल है वो सारा क्लियर हो जाएगा और हमारा हमारी जो डायरेक्टरी है ना वो स्टार्ट हो जाएगी मेन से, कंप्यूटर मेन से। अब यहाँ से मैं किसी भी ड्राइव में मूव कर सकता हूँ, मैं सी ड्राइव में मूव करूँ, डी ड्राइव में मूव करूँ या ई ड्राइव में मूव करूँ। मिसाल के तौर पर ये हमारे पास ड्राइव्स आ रही हैं ना, सी आ रही है, डी आ रही है, एफ ई जी जो भी आ रही हैं। तो अब जब मैं सी डी सिर्फ लिखूँगा तो ये हमें मेन पी सी के अंदर लेके आ जाएगा। उसके बाद हम अपनी पार्टीशन जो है उनमें से किसी को सिलेक्ट कर सकते हैं, उससे आगे हम अपने फोल्डर्स को ओपन कर सकते हैं। अब <clears throat> ये भी आपका हो गया। अब मैं यहाँ से इसको भी कर देता हूँ क्लियर। तो इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ सी डी और बल्कि सी डी नहीं, इसको मैं दोबारा से ओपन करता हूँ क्योंकि हमने इसके अंदर प्रिंट नहीं करवाना। अब मैं अगेन उनको नेविगेट नहीं करूँगा क्योंकि हमारा जो काम है वो ज़्यादा इस फोल्डर के अंदर। इसको मैं यहाँ से एक दफ़ा डिलीट करता हूँ और यहाँ पे अगेन गेट बैश को ओपन करते हैं। तो ये हमारे पास गेट बैश आ गया जहाँ से हमें चाहिए था। अब अगर मिसाल के तौर पे मुझे कोई फ़ोल्डर बनाना है इस डायरेक्टरी के अंदर, तो फोल्डर बनाने के लिए हमारे पास जो Command Line मौजूद है वो है एम के M K D R. M K D R इसका मतलब है मेक डायरेक्टरी, और मैं उसके बाद डायरेक्टरी का नाम लिखूंगा। ये हमारे पास होम पेज होम फोल्डर मौजूद है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मिसाल के तौर पे अबाउट, तो मुझे अबाउट नाम से एक फोल्डर चाहिए, मेक डायरेक्टरी अबाउट और इंटर करूँगा तो ये हमारे पास अबाउट के नाम से एक फ़ोल्डर बन जाएगा। अब अगर मुझे इसमें से कोई फ़ाइल क्रिएट करवानी है, अब अबाउट को हमने क्रिएट किया, अब अबाउट के अंदर हम नेविगेट करते हैं तो उसके मैं लिखूँगा सी डी और मैं यहाँ पे हाइफन प्रेस कर दूँगा, बल्कि इसको हम सी डी और लिखेंगे अबाउट।
अबाउट और इंटर किया तो मैं अबाउट के अंदर आ, आ गया। अब अबाउट के अंदर मैं क्या करता हूँ कि मैंने कोई फ़ाइल क्रिएट करनी है, तो जब भी आपने कोई फ़ाइल क्रिएट करनी है ना, उसके लिए आप लिखते हो टच, और टच के बाद फाइल का नाम लिखते हो। मैं इसके में लिख देता हूँ about dot H T M L. इसको इंटर किया तो ये हमारे पास अबाउट फोल्डर के अंदर about dot H T M L file create हो गई। अब इस तरह से आप फाइल को क्रिएट कर सकते हो। अब मुझे मिसाल के तौर पे किसी, किसी फ़ाइल को कॉपी करना है, मिसाल के तौर पर about dot H T M L ना, इसको मुझे कॉपी करना है या index dot T X T को कॉपी करना है, तो मैं पहले ना इस की आता हूँ मेन कमांड के अंदर यहाँ पे, तो मैं इसमें सी डी और यहाँ पे ये Command Line के अंदर आ गया। अब मुझे ना ये फाइल जो हमारे पास index dot T X T है, इसको कॉपी करना और अबाउट पेज के अंदर मूव करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा C B C P, C P का मतलब वो कॉपी, कॉपी कौन सी करूँ, index dot T X T, file का नेम आपका सही होना चाहिए, और किस फोल्डर के अंदर मैं कर दूँगा कि मुझे अबाउट फोल्डर के अंदर इसको आ, सेव करवाना है। अब इंटर करूँगा तो अच्छा ये हमारे पास अबाउट का हमने यू आर एल सही नहीं दिया, तो उसके लिए लिखूँगा C P index dot T X T, और इसके अंदर आने के लिए मैं यहाँ पर लिखूँगा डबल डॉट स्लैश, उसके बाद फोल्डर का नाम अबाउट। अब इंटर करूँगा तो ये हमारे पास about dot H T M L, इसके अंदर इसको मूव होना चाहिए था, तो C B index dot T X T ये हमारे पास ये मूव नहीं हुई। उसको एक दफ़ा अगेन चेक करता हूँ, किसी और फाइल को हम करके देते हैं सी पी, और उसके बाद हम लिखेंगे index dot C S S को करके देख लेते हैं, index dot C S S, और इसको हम यहाँ पे मूव कर देंगे किस फोल्डर के अंदर, अबाउट के अंदर, और इंटर किया तो अभी भी हमारे पास ये मूव नहीं हो रहा, तो आई थिंक इसमें कोई मिस्टेक आ रही होगी। उसको मैं एक दफ़ा अगेन चेक करता हूँ, C P index dot C S S और सिर्फ अबाउट और इंटर, तो ये आ गया कि अबाउट के अंदर मूव हो गया। अब मैं क्या कर रहा था कि मैं इसमें ना वो फोल्डर का यू आर एल बना रहा था, इस वजह से मुझे थोड़ी सी ना वो डिफ़िकल्टी आ रही थी। तो इसमें आपने जस्ट फोल्डर का नाम लिख देना जिस फोल्डर के अंदर आपने इसको मूव करवाना है, तो C P index dot C S S, और इसके अंदर आप अबाउट पेज को, अबाउट पेज अबाउट फोल्डर को देंगे कि उस फोल्डर के अंदर इसको मूव करवा दो कॉपी करके। तो अब आपको फाइल को कॉपी भी करना आ गया। अगर अब आपने अगर फाइल को मूव करना है, मिसाल के तौर पे ये हमारे पास index dot H T M L की फ़ाइल मौजूद है, इसको मैं मूव करना चाहता हूँ ये होम के अंदर, तो हमारी मेन डायरेक्टरी से चली जाएगी और होम के अंदर मूव हो जाएगी। तो उसके लिए मैं कमांड लिखूँगा एम वी, एम वी का मतलब होता है मूव, मूव के बाद हम लिखेंगे फ़ाइल का नाम, तो फाइल का नाम हमारे पास मौजूद है index dot H T M L.
तो अब ये मूव कहाँ पे हो, मूव हो हमारे पास होम के अंदर। इंटर करूँगा तो ये हमारे पास मूव हो गई होम पेज के, होम फोल्डर के अंदर। इसको ओपन करूँगा तो इसके अंदर ये हमारे पास फाइल मौजूद है। तो अब आपको फाइल को कॉपी करना भी आ गया और फाइल को मूव करवाना भी आ गया। उसके बाद हम देखेंगे हम किस तरह से ये जो डायरेक्टरीज़ हैं, फोल्डर्स हैं, उनको हम डिलीट कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं सबसे पहले यहाँ पे इसको क्लियर करूँगा ताकि हम हमारी कमांड जो Command Prompt हमारा सही से क्लियर हो जाए। अब डायरेक्टरीज़ को डिलीट करने के लिए जो हमारे पास कमांड मौजूद है ना, उसका नाम है R M D R. R M का मतलब है रिमूव और डी आर का मतलब है डायरेक्टरी, कि डायरेक्टरी को रिमूव करो। किसको? अब यहाँ पे हम डायरेक्टरी का नाम देंगे, मैं दे देता हूँ होम और इसको करूँगा इंटर। तो हमारे पास आ गया fail to remove home directory not empty. इसने क्या करना है, इसने हमारे पास जो खाली डायरेक्टरी होगी ना, खाली फोल्डर होना है, उसको डिलीट करना है। तो मैं यहाँ पे एक डायरेक्टरी को क्रिएट कर देता हूँ, मेक डी आर, और उसका नाम मैं दे देता हूँ यहाँ पे सी एस एस। इंटर किया तो ये हमारे पास सी एस एस के नाम की एक डायरेक्टरी बन गई। अब मैंने इसको करना है रिमूव, तो मैं करूँगा आर एम डी आर और सी एस एस, इंटर करूँगा तो ये हमारे पास डिलीट भी हो गई। अब ये तो हमारे पास हो गया कि किस तरह से हमने पूरी डायरेक्टरी को डिलीट करना है। अब अगर मैंने किसी फाइल को डिलीट करना है ना, तो उसके लिए मैं जस्ट लिखूँगा आर एम मतलब remove index dot C S S, enter करूँगा तो ये हमारे पास index dot C S S delete हो जाएगी। अब अगर मुझे मिसाल के तौर पे ये होम वाला पेज जो है इसके अंदर से मुझे index dot H T M L को डिलीट करवाना है, उसके लिए क्या लिखूँगा मैं यहाँ पे लिखूँगा सी डी, और सी डी के बाद मैं आऊँगा इस फोल्डर के अंदर होम। अब इस फो-, इस होम फोल्डर के अंदर मैं नेविगेट कर गया। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ remove index dot H T M L, enter किया तो ये हमारे पास index dot H T M L remove हो गई। अब मैंने इस होम को भी रिमूव करना है, तो उसके लिए यहाँ पर लिखूँगा मैं कंट्रोल सी, बल्कि कंट्रोल सी की बजाय हम यहाँ पे लिख देंगे सी डी और आगे डबल डॉट, इंटर किया तो हम अपने कमांड लाइन प्रोग्राम में आ जाएंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे M R R M remove D R और उसके बाद लिखेंगे होम, इंटर करूँगा तो ये होम वाला जो हमारे पास फोल्डर था वो भी डिलीट हो गया। अब इस तरह से आप वो फाइल्स को डिलीट कर सकते हो। उसके बाद हम देखेंगे कि किस तरह से आप फाइल को रीड कर सकते हो। अगर आपके पास कोई फाइल मौजूद है ना, उस फाइल के अंदर आपने डाटा को रीड करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे index dot T X T में आता हूँ। इसके अंदर मैं लिख देता हूँ hello I am Babar Ali. ये मैंने एक टेक्स्ट लिख दिया, इसको सेव कर देते हैं। अब इसको हमने करना है रीड। तो रीड करने के लिए मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे लिखूँगा कैट और उसके बाद लिखूँगा फाइल का नेम। तो फाइल का नेम हमारे पास है index dot T X T, enter किया तो hello I am Babar Ali इस फाइल को उसने हमारे पास प्रिंट करवा दिया। अब इसके बाद हमारे पास है इको, कि आपने किस तरह से इको कमांड को प्रिंट करवाना है। तो इको कमांड भी बहुत ही आसान सी है। मैं इसमें लिखूँगा इको। अगर आपने, हमारे पास एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो हम सीखते हैं ज़्यादा, वो सी लैंग्वेज, सी शार्प भी और C plus plus. C plus plus में ये इको कमांड हमारे पास आती है। तो अब इको में मैं लिखता हूँ कोई कमांड, मैं इसमें लिख देता हूँ हेलो बाबर। इंटर करूँगा तो हमारे पास प्रिंट हो जाएगा हेलो बाबर। अब मैं क्या करता हूँ, इस हेलो बाबर को मैंने प्रिंट करवाना है index dot C S S के अंदर। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा हेलो बाबर और बल्कि इको लिखेंगे, इको इको हेलो बाबर और मैं यहाँ पे डबल लगाऊंगा ये ग्रेटर देन के साइन। उसके बाद लिखूंगा फाइल का नाम index dot C S S, enter करूँगा तो ये वाला डाटा हमारे पास index dot C S S के अंदर आ जाएगा। अब index dot C S S को हम चेक करते हैं तो ये index dot C S S के अंदर आ गया हेलो बाबर। तो इस तरह से आप इको को इस्तेमाल करते हुए आप फाइल के अंदर डाटा भी लिख सकते हैं। ये कुछ सी एम डी की कमांड्स थी जिनको आप ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जिनको आप ऑलमोस्ट सिक्सटी सेवेंटी परसेंट इस्तेमाल करते हो। इसके अलावा इसके कमांड्स लातादाद हैं, वो मैं आपको लिंक शेयर कर देता हूँ, वहाँ से आप देख सकते हो। अब मैंने आपको कमांड्स बता दी किस तरह से कमांड्स वर्क करते हैं, किस तरह से आप कमांड लगाते हो। अब सारे कमांड्स इस एक वीडियो में या दस वीडियोस में भी आप नहीं सीख सकते, क्योंकि सारे कमांड्स किसी को भी नहीं आती, ना ही आप याद रखते हो। कुछ चंद कमांड्स होती हैं, जिस तरह से ये कमांड्स मुझे याद हैं, इस तरह से आप इन कमांड्स को याद कर लो, दस पंद्रह और ऐड कर लो। बाकी कमांड्स हैं कितनी, अभी आपको मैं लिस्ट शेयर करता हूँ। तो आपने आ जाना ये विंडोज़, ये हमारे पास है माइक्रोसॉफ्ट का एक लिंक है, इसके ऊपर तो ये आपके पास कमांड्स मौजूद है। अब देखो हर अल्फ़ाबेट के ऊपर मुख्तलिफ कमांड्स मौजूद हैं। मिसाल के तौर पे मैं आता हूँ यहाँ पे ए के ऊपर, ए अल्फ़ाबेट के ऊपर आपके पास active, add, add, L S, add, volume, append, इतनी ज़्यादा कमांड्स मौजूद है। उसके बाद बी के साथ, बी के साथ बहुत ज़्यादा मौजूद है। इस तरह से सी, डी, जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं ना, हर अल्फ़ाबेट के ऊपर आपको बस आठ दस आठ दस जो कमांड्स हैं वो मिल जाएंगी। किसी के ऊपर तो बीस सौ हैं। जिस तरह से ये एल एल के ऊपर बहुत हैं, ए के ऊपर बहुत ज़्यादा कमांड्स हैं, बी के ऊपर बहुत ज़्यादा कमांड्स हैं, ये एम के ऊपर भी कंप्लीट एक लिस्ट आ रही है, एन के ऊपर भी। तो ये आपके पास बहुत सी कमांड्स मौजूद हैं, आप इनको इस्तेमाल कर सकते हो। सारे याद करने की ज़रूरत नहीं, जस्ट जितनी मैंने इस वीडियो में आपको बताई हैं इतनी एक बेसिक आप याद कर लो। आपको फोल्डर क्रिएट करने आ जाएंगे, आपको उसके साथ फोल्डर को डिलीट करना आ जाएगा, फाइल को डिलीट करना आ जाएगा, उसको रीड करना आ जाएगा। बस इतना ही इस्तेमाल होता है ज़्यादा। बाकी आप अगर Command Line में ज़्यादा इन डेप्थ जाना चाहते हो तो इन आर्टिकल्स को पढ़ लो। इसके अलावा ये ये भी हमारे पास एक आर्टिकल मौजूद है, ये भी एक website life where I think ये <laughs> इस नेम से है, तो इसके अंदर भी बहुत सी कमांड्स मौजूद हैं, आप इनको भी सीख सकते हो। उसके बाद ये Windows C M D command, इस वेबसाइट के ऊपर आप आ जाओ, ये हमारे पास है सर्विस स्पेस डॉट आई ओ, इसके ऊपर भी बहुत सी कमांड्स मौजूद है। इसके ऊपर सी एम डी कमांड्स की चार्ट शीट मौजूद है। इसमें भी आपके पास जितनी भी ज़्यादा जो कमांड इस्तेमाल होती हैं, जिस तरह से फाइल और फोल्डर के नाम से, फाइल्स और फोल्डर के लिए जितनी भी कमांड्स आती हैं वो यहाँ पे आ गया। एप्लीकेशन के लिए जितनी कमांड्स हैं, डिस्क मैनेजमेंट के लिए हैं, तो वो सारी आप यहाँ पे सी एम डी कमांड्स को आप सीख सकते हो। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको पता चल गया होगा कि किस तरह से हम Command Line में वर्क करते हैं और किस तरह से आप Command Line को इस्तेमाल करते हुए फाइल्स को क्रिएट कर सकते हो, फाइल्स को डिलीट कर सकते हो और आप अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हो। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।